आज की ताजा ख़बर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए IPL 2018 हुमे रविवार को हुए टूर्नामी इंट के 12 में मैच में पंजाब ने चैनाई को 4 रन से हरा दिया इस रोमान चक मैच में जीत के लिए चैनाई को आखरी ओवर में 17 रन बनाने थे लेकिन वो 12 रन ही बना सकी मैच में पंजाब की इनिंग के दोरान खेल भावना का बेखतरी न जारा भी दिखा जब गेल के कहने पर ब्रावो ने उनकी मदद की ये दोनों प्लेयर्स वेस्टन डीज के ही है मैच के दोरान ये मोमेंट किंग्स 11 पंजाब की इनिंग के दोरान दिखाई दिया जब क्रिस गेल और लोकेश राहूल क्रीज पर खड़े थे गेल और लोकेश आपस में बात कर रहे थे इसी दोरान गेल के करीब से ब्रावो और जड़े जाने कले इसके बाद गेल नौन स्ट्राइकर अनकी और जाने लगे जब गेल लौट रहे थे तभी उन्हें अपने जूते के फीते खुले नजर आए उन्होंने अपने ही देश के प्लेयर ब्रावो को बुलाया और इशारा करते हुए जूते के फीते बांधने को कहा इसके बाद ब्रावो ने बिना किसी जजकें उनके खुले हुए जूते के फीते बांद दिये खेल भावना का इस तरह का नजारा हराए पील सीजन में कभी ना कभी दिखाई दे ही जाता है